Hello students, myself Maushmi Bhattacharya from Sheth Vidya Mandir English High School CBSE Vasai. आज मैं आपको कक्षा सात वसंत का पाठ दस Apurva Anubhav का पुनर्अभ्यास करवाने जा रही हूँ। प्रस्तुत है पाठ का द्वितीय खंड। प्रथम खंड में आपने पढ़ा कि यह कहानी दो जापानी बच्चों के पारस्परिक सहयोग, सद्भाव और लक्ष्य प्राप्ति के लिए संघर्ष का वर्णन करती है। तोतो चान नामक बालिका ने अपने पोलियोग्रस्त मित्र यासुकी चान को अपने पेड़ पर चढ़ने का निमंत्रण दिया। यासुकी चान के लिए यह पहला अनुभव था जब किसी मित्र ने उसे अपने पेड़ पर आमंत्रित किया था। दोनों ने मिलकर पेड़ पर चढ़ने की योजना बनाई और किसी बड़े को इस विषय में नहीं बताया, क्योंकि पोलियो के कारण यासुकी चान को ऊपर चढ़ने में असुविधा होती थी। तोतो चान यासुकी चान को अपने पेड़ की ओर ले जाती है और फिर चौकीदार के छप्पर से एक सीढ़ी घसीटकर पेड़ के तने के सहारे लगा देती है और यासुकी चान को पेड़ पर चढ़ने की कोशिश करने के लिए कहती है। यासुकी चान सीढ़ी पर नहीं चढ़ पाता। उसकी ऐसी दशा देखकर तोतो चान चौकीदार के छप्पर से एक तिपाई सीढ़ी ले आती है और सहारा देकर यासुकी चान को पेड़ की द्विशाखा तक ले जाने की कोशिश करती है। वह यासुकी चान से कहती है कि देखो, अब डरना मत। उसकी आवाज में बड़ी बहन का सा भाव था। यासुकी चान ने घबराकर तिपाई सीढ़ी और पसीने से तरबतर तोतो चान की ओर देखा। उसे भी काफी पसीना आ रहा था, क्योंकि एक तो गर्मी का मौसम और ऊपर से दोनों मेहनत कर रहे थे। उसने निश्चय के साथ पांव उठाकर पहली सीढ़ी पर रखा। दोनों की कोशिश चलती रही। दोनों को यह बिल्कुल भी पता न चला कि कितना समय यासुकी चान को ऊपर तक चढ़ने में लगा। सूरज की धूप उन पर पड़ रही थी, पर दोनों का ध्यान यासुकी चान के ऊपर तक पहुंचने में रमा था। तोतो चान नीचे से उसका एक एक पैर सीढ़ी पर धरने में मदद कर रही थी। अपने सिर से वह उसके पिछले हिस्से को भी स्थिर करती रही। यासुकी चान पूरी शक्ति से जूझ रहा था और आखिर वह ऊपर पहुंच गया।
हुर्रे! पर अचानक तोतो चान को अपनी सारी मेहनत बेकार लगी। तोतो चान तो छलांग लगाकर द्विशाखा तक पहुँच गई, पर यासुकी चान को सीढ़ी से पेड़ पर लाने की हर कोशिश बेकार रही। तोतो चान को रोना आ गया। उसने चाहा था कि यासुकी चान को अपने पेड़ पर बिठाकर वह तरह तरह की नई चीज़ें दिखाएगी, पर वो हिम्मत वाली थी, वो रोई नहीं, क्योंकि उसे पता था कि अगर वो रोई तो यासुकी चान भी रो पड़ेगा। उसने यासुकी चान की पोलियों से पिचकी और अकड़ी उंगलियों वाला हाथ अपने हाथ में थाम लिया। यासुकी चान का हाथ तोतो चान के हाथ से काफ़ी बड़ा था। उसने यासुकी चान से कहा, तुम लेट जाओ, मैं तुम्हें पेड़ पर खींचने की कोशिश करती हूँ। उस समय अगर कोई तीसरा व्यक्ति वहाँ पर होता और उन दोनों को यह सब करते देखता तो वह चीख पड़ता, क्योंकि दोनों ही बहुत जोखिम वाला काम कर रहे थे। पर तोतो चान के मन में दृढ़ निश्चय था और यासुकी चान को तोतो चान पर पूरा भरोसा था। बादल का एक टुकड़ा बीच बीच में छाया करके उन्हें कड़कती धूप से बचा रहा था। काफ़ी मेहनत के बाद दोनों आमने सामने पेड़ की द्विशाखा पर थे। पसीने से तरबतर अपने बालों को चेहरे पर से हटाते हुए तोतो चान ने सम्मान से झुककर कहा, मेरे पेड़ पर तुम्हारा स्वागत है। यासुकी चान डाल के सहारे खड़ा था। कुछ झिझकता हुआ वह मुस्कुराया, तब उसने पूछा, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? उस दिन यासुकी चान ने दुनिया की एक नई झलक देखी। पेड़ पर बैठे बैठे उन दोनों ने इधर उधर की बातें की। यासुकी चान ने कहा कि मेरी बहन अमेरिका में है। उसने बताया है कि वहाँ एक चीज़ होती है टेलीविज़न। वह कहती है कि जब वह जापान में आ जाएगा तो हम घर बैठे बैठे ही सुमो कुश्ती देख सकेंगे। वह कहती है टेलीविज़न एक डिब्बे जैसा होता है। तोतो चान को यासुकी चान की ये बातें समझ में नहीं आ रही थी। उसे लग रहा था कि एक डिब्बे में इतने बड़े सुमो पहलवान कैसे समा सकते हैं। परंतु उसे यह बात समझ में आ रही थी कि तोतो चान जो कहीं भी नहीं जा सकता है, उसके लिए घर बैठे सारी चीज़ें देख लेना काफ़ी आनंददायक होगा।
उनकी इस सफलता पर पेड़ मानो गीत गा रहे थे। दोनों बच्चे बेहद खुश थे। यासुकी चांद के लिए पेड़ पर चढ़ने का यह पहला और अंतिम मौका था। पाठ से हमने यह सीखा कि अगर हम किसी भी चीज़ के लिए दृढ़ निश्चय कर लेते हैं तो बाधाएं हमें हरा नहीं सकती हैं। इसके लिए हमें भले ही कितनी मेहनत करनी पड़े, परंतु सफलता अंततः हमें प्राप्त होती है। पाठ में आए हुए कठिन शब्द एवं उनके अर्थ इस प्रकार हैं। न्योता अर्थात निमंत्रण, द्विशाखा अर्थात दो शाखाएं, हताशा अर्थात निराशा, सूझना अर्थात अचानक याद आना, तिपाई सीढ़ी अर्थात तीन पैरों वाली सीढ़ी, रमा था अर्थात लगा हुआ था, लुभावनी अर्थात आकर्षक सुंदर, झिझकना अर्थात संकोच महसूस करना, जोखिम अर्थात खतरा। पाठ के अंतर्गत आपको पठित गद्यांश, वैकल्पिक प्रश्न, अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न एवं व्याकरण से संबंधित प्रश्न करवाए गए हैं। सभी प्रश्नों को ध्यानपूर्वक पढ़ें एवं कंठस्थ करें। हमारे पाठ का द्वितीय खंड यहीं पर समाप्त होता है। धन्यवाद।